जैसे ही कंट्रोल के साथ एंटर की प्रेस करेंगे तो ये चौदह folder वन बाय वन करके आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर ओपन होकर आ जाएँगे।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूँ पवन और आप देख रहे हैं pawan infotech चैनल।
दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे किसी भी फ़ाइल या फोल्डर की प्रॉपर्टीज़ को shortcut की मदद से कैसे देखते हैं और करंट ओपन विंडो का सेम पाथ से नया विंडो कैसे लेते हैं तथा एक समय में एक से अधिक फोल्डर को कैसे ओपन करते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अभी हम अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पर हैं और यहाँ से हम दो फ़ाइल यहाँ रख देते हैं और एक फोल्डर। अभी आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे तीन अलग अलग प्रकार के आइटम हमने रखा है। एक यहाँ पे टेक्स्ट फ़ाइल है, एक यहाँ पे इमेज फ़ाइल है और यहाँ पर एक फोल्डर है। इनकी प्रॉपर्टीज़ देखनी हो, प्रॉपर्टीज़ देखने का दो तरीका है। सिंपल दोस्तों, आपको अल्ट बटन प्रेस करके रखना है और उस फ़ाइल या फोल्डर पर डबल क्लिक करना है। जैसे ही आप डबल क्लिक करेंगे तो उस फ़ाइल या फोल्डर की प्रॉपर्टीज़ का विंडो ओपन होकर आ जाएगा, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं। चलिए हम इसे क्लोज करते हैं। इमेज की प्रॉपर्टीज़ हम आपको दिखाते हैं। अल्ट बटन प्रेस करके रखना है और इस पर डबल क्लिक करना है। जैसे ही अल्ट के साथ डबल क्लिक करेंगे तो इस इमेज का प्रॉपर्टीज़ ओपन होकर आ जाएगा, जैसा कि अभी आप हमारे डेस्कटॉप स्क्रीन पर देख रहे हैं। हमने इसे आपको अभी डबल क्लिक करके दिखाया कंट्रोल के साथ और इसकी प्रॉपर्टीज़ भी आपको दिख रही होगी। ऐसे ही दोस्तों देखें, यहाँ पर एक फोल्डर है। फोल्डर का भी प्रॉपर्टीज़ हमें देखना है तो अल्ट बटन को प्रेस करके रखेंगे और उस फोल्डर पर डबल क्लिक करेंगे। जैसे ही ऐसा करेंगे तो उसका प्रॉपर्टीज़ ओपन होकर आ जाएगा। यदि दोस्तों आप माउस को इसमें इन्वॉल्व नहीं करना चाहते हैं तो उसके लिए आप उस फोल्डर या फ़ाइल को सिलेक्ट करें और अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से अल्ट प्लस एंटर की को प्रेस करें। जैसे ऐसा करेंगे तो उसकी प्रॉपर्टीज़ ओपन होकर आ जाएगी। चलिए मैं इमेज की प्रॉपर्टीज़ दिखाता हूँ। मैंने इसे सेलेक्ट करा और अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से अल्ट प्लस एंटर की को प्रेस करा। जैसे ही अल्ट प्लस एंटर की प्रेस करेंगे तो उसकी प्रॉपर्टीज़ ओपन होकर आ जाएगी। अभी मैं इस फोल्डर की आपको दिखाता हूँ तो मैंने अल्ट और एंटर की को प्रेस करा। देखिए इसकी भी प्रॉपर्टीज़ यहाँ पर आ गई। तो इस प्रकार दोस्तों अभी आपने सीखा अल्ट और डबल क्लिक तथा अल्ट प्लस इंटर का उपयोग करके किसी भी आइटम की प्रॉपर्टीज़ को हम देख सकते हैं। अब हम सीखेंगे कि किसी भी open folder के करंट पाथ से उसका एक नया विंडो कैसे लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले अपने कंप्यूटर को एक्सप्लोर करते हैं। देखें, हमने कंप्यूटर के आइकन को डबल क्लिक करा और कंप्यूटर का यहाँ पर एक्सप्लोरर ओपन होकर आ गया। अब दोस्तों, मुझे डी ड्राइव से कुछ डेटा चाहिए तो हमने डी ड्राइव को डबल क्लिक करा। जैसे हमने डबल क्लिक करा, देखिए हमारी डी ड्राइव ओपन हो रही है। थोड़ा सा कंप्यूटर स्लो है, या डिपेंड करता है आपके कंप्यूटर के प्रोसेसर पर कि आपका कंप्यूटर कितना तेज है। अभी देखें हमारा डी ड्राइव ओपन होकर आ गया है। यहाँ पर मैं Pawan wedding project other material 2019 को ओपन करना चाहता हूँ तो इस फोल्डर को मैंने डबल क्लिक करा। जैसे मैंने इसे डबल क्लिक करा, यह ओपन हो गया। फिर से यहाँ पर मैं इस वाले फोल्डर को ओपन करना चाहता हूँ, इसे भी मैंने डबल क्लिक करा।
यहाँ से इस फोल्डर को तो मैंने डबल क्लिक करा और यहाँ से इस फोल्डर को तो यहाँ भी मैंने डबल क्लिक करा। अब दोस्तों ध्यान रहे, हम चाहते हैं यहाँ पर हमने एक फोल्डर के अंदर सब फोल्डर, उसके अंदर सब फोल्डर, उसके अंदर सब फोल्डर को ओपन करके इस पाथ तक आए हैं। अब दोबारा अगर जो यहीं पर आना होगा तो नॉर्मली आप क्या करते हैं, कंप्यूटर के आइकन को डबल क्लिक करते हैं, फिर से उसी प्रक्रिया को रिपीट करते हैं। डी ड्राइव जो फोल्डर ओपन करना है उसे फिर से जिसे ओपन करना है, ये प्रक्रिया तब तक आप करते हैं जब तक कि उस फोल्डर तक न चले जाए। तो इसके लिए दोस्तों ध्यान रहे कि पहले फोल्डर को ओपन करने में आपने जितना टाइम दिया था उतना ही टाइम दूसरे फोल्डर को ओपन करने के लिए भी आप करते हैं। लेकिन दोस्तों इससे बेटर है कि आप जिस भी फोल्डर के अंदर हैं वहां पर ध्यान रहे कि उससे एक्टिव रखें। अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से Ctrl+n की को प्रेस करें। जैसे ऐसा करेंगे तो वहां पर करंट पाथ से एक नया विंडो ओपन होकर आ जाएगा। अभी आप देख रहे होंगे दो विंडो ओपन होगा क्योंकि हमने दो बार प्रेस कर दिया था। दोबारा मैं दोस्तों ओपन करके आपको दिखाता हूं। जैसे मान लीजिए मैं इसे ओपन कर देता हूं और इस फोल्डर का हमको एक और डुप्लीकेट चाहिए तो Ctrl+n की प्रेस करेंगे, तुरंत उसका डुप्लीकेट यहाँ पर ओपन होकर आ जाएगा। चलिए मैं बैक करता हूँ और यहाँ का डुप्लीकेट चाहिए तो Ctrl+n की प्रेस करेंगे, इसका डुप्लीकेट जस्ट दूसरी तरफ ओपन होकर आ जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों आपको बार बार किसी फोल्डर को ओपन करना हो तो उसे स्टेप बाय स्टेप ओपन करने की आवश्यकता नहीं है। एक बार ओपन करें उसके बाद Ctrl+n की प्रेस करें, वह ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों हम सीखेंगे कि एक समय में कई फोल्डर ओपन करते हैं। तो अभी देखें ये बॉय नाम का जो फोल्डर है मैं इसे डबल क्लिक करके ओपन कर देता हूँ। इसके अंदर देखिए कई सारे फोल्डर बने हुए हैं। अब इसमें से जो जो हमको पसंद है उसी फोल्डर को हम ओपन करना चाहते हैं। सबसे पहले इस फोल्डर को हम क्लिक करते हैं, फिर से दूसरा ये, तीसरा, जो भी आपको चाहिए उसे क्लिक करते जाएं, वह सेलेक्ट हो जाएगा। और जब सेलेक्ट हो जाए तो आप कंट्रोल बटन दबा कर रखें और उसे डबल क्लिक करें। जैसे ही ऐसा करेंगे तो आप देखेंगे जितने फोल्डर को आपने सेलेक्ट करके रखा था वो सारे फोल्डर यहाँ ओपन हो गए। आप देखिए हमने जितने फोल्डर को सेलेक्ट करा था वो सारे फोल्डर ओपन होकर आ गए। चलिए मैं इन्हें क्लोज करता हूँ और दोबारा आपको दिखाता हूँ दो तीन फोल्डर को सिलेक्ट करके। यहाँ मैं जयमाल को क्लिक करता हूँ, यहाँ पर मटकोर और यहाँ पे संगीत। देखें तीन फोल्डर हमने सेलेक्ट करके रखा है। ध्यान रहे कंट्रोल बटन दबाकर ही रखना है, उसे छोड़ना नहीं है। और अब इन तीनों में से किसी एक पर डबल क्लिक करना है। जैसे ही डबल क्लिक करेंगे तो वो तीनों फोल्डर आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर ओपन होकर आ जाएंगे, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं। जस्ट ऐसे ही दोस्तों अगर जो आप चाहते हैं कि हम shortcut की मदद से इसे ओपन करें, माउस को इसमें न लाएं, तो उसके लिए दोस्तों आप अपने फोल्डर को सिलेक्ट करिए, उन सारे फोल्डर को जिन्हें आप ओपन करना चाहते हैं। जैसा कि अभी आप देख रहे हैं, देखिए हमने 14 आइटम को सिलेक्ट करके रखा है और इन 14 फोल्डर को हम एक ही बार में ओपन करना चाहते हैं तो कंट्रोल बटन प्रेस करके रखिए और एंटर की प्रेस कर दीजिए। जैसे ही कंट्रोल के साथ एंटर की प्रेस करेंगे तो ये 14 फोल्डर वन बाई वन करके आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर ओपन होकर आ जाएंगे, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं। यदि आप इसको वन बाई वन देखना चाहते हैं छोटे रूप में तो टास्क बार में आए, जहाँ पर एक्सप्लोरर का आइकन दिख रहा होता है उस पर अपना माउस पॉइंटर ले जाएंगे तो देखेंगे वो सभी ओपन होकर यहाँ पर आ चुके हैं। चलिए मैं यहाँ पर वन बाय वन क्लोज करके आपको दिखाता हूँ। देखिए एक एक को मैं क्लोज कर रहा हूँ और ये क्लोज हो रहा है। चलिए वन बाय वन करके दोस्तों अलग अलग एक दो फोल्डर को छोड़कर रैंडम में हम इसे ओपन करके देखते हैं। तो हमने एक फोल्डर को क्लिक करा, फिर से दूसरा थोड़ी दूरी पर, तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा और ये छठवां। अब क्या करना है, कंट्रोल के साथ एंटर की प्रेस करना है। जैसे ही एंटर की प्रेस करेंगे वो सारे फोल्डर यहाँ पर ओपन होकर आ जाएंगे। आप एक्सप्लोरर में जाके चेक कर सकते हैं। तो हमने एक्सप्लोरर को क्लिक करा, देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः जितना भी हमने सेलेक्ट करा था वो सारा ओपन होकर आ गया है। अब यहाँ से एक एक करके आप इसे क्लोज कर सकते हैं। क्लोज करने की shortcut होते हैं, एक्सप्लोरर का shortcut मैं स्पेशल अलग बनाऊंगा, ये थोड़ा अलग वीडियो था तो हमने इसमें बना दिया। अगर जो इसी का आपको एक और नया डुप्लीकेट चाहिए सबका, तो ctrl+n कीजिए, तुरंत यहीं पर यह ओपन हो जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों आज के वीडियो में आपने सीखा कि करंट फोल्डर का उसी पाथ से एक नया विंडो कैसे लेते हैं और किसी भी आइटम का प्रॉपर्टीज कैसे देखते हैं और पसंदीदा फोल्डर को सिंगल क्लिक के साथ कैसे ओपन करते हैं। आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और आपका ज्ञान ग्रो हो रहा है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों में शेयर करिएगा। हम ऐसे ही रोज टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो इस चैनल पर अपलोड करते रहते हैं जो आपके बहुत ही फायदे की होती है। अगर जो ये जानकारी आपको पहले से पता था तो कमेंट में बताइए और यदि नहीं पता था तो भी कमेंट में बताइए आपको नहीं पता था। तो मिलते हैं दोस्तों आपको न्यू वीडियो में न्यू टिप्स एंड ट्रिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।